प्रतिला परवाहिल लगतार दिखा रही है ताजा मामला जनपत जालोन के काजी हाउसिस्टिस एक्सिस बैंक का है जहां बैंक करनी इतने लापरवाह लिखे की बैंक का सारा रुपए कैस काउंटर पर छोड़ कर और लाकर को बिना बंद किये ताला खुला छोड़ कर पिकनिक मनाने के लिए बाहर छले गए इस लापरवाहि के बारे में तब पता चला जब बैंक का ग्राहक का पुर्षिंग रुपए निकालने बैंक पहुंचा लेकिन बैंक का कोई भी करमचारी बैंक के अंदर नहीं दिखाए लिया तो रुपए निकालने आए ग्राहक में यहां वहां देखा और आवाज भी लगाई लेकिन करमचारी के नराज़द और बैंक के कैस काउंटर पर रुपए रखे और लाकर का ताला खुला देख वा बाहर लगे एटियम में पहुंचा जहां उसने एटियम की सुरच्छा में तैनाद गार दिया संकर से पूछा लेकिन उसे भी पता ना होने पर वा अंदर पहुंचा लेकिन कोई ना होने पर वा शक्ते में आ गया ग्राहक ने इसके बारे में मेडिया को अउगत कराया बैंक के ग्राहक का फुर्चिन ने बताया कि वह तीन पैटालिस पर बैंक आया तो कोई भी नहीं था बैंक के अंदर का लाकर खुला हुआ था और कोई भी करमचारी नहीं था सिर्फ एटियम पर सुरच्छा करनी तैना था लेकिन बैंक में कोई नहीं था आधिकार उन्होंने बताया कि लगवग एक घंटे से सभी अधिकारी गायब हैं बैंक मनेजर परदाइप सीन और वह भी कहीं चले गये हैं अगर कोई घटना हो जाती है तो इसकी जीमेदारी मनेजर और अधिकारीं की होगी एक सुरच्छागाड क्या कर सकता है उसके पास सुरच्छा के लिए कोई बंदूग भी नहीं है अब सवाल यह होता है कि जब उरई की सेंट्रल बैंक में दिन दहारे इतनी बड़ी लूट हो गई है तो फिर बैंक के करमचारी क्यों इतने लापरवा हो गए हैं कि बैंक को ख सब्सक्राइब कर दो यह तो आप जो है एटियम हैं बैंक का भी दाय तो देखते हैं यह लेकां बैंक के पोई वह नहीं है अब क्यासर जमाद नहीं हुगा है पॉंटर भी आपको लोगर हो भी खुला प्लाओ फुला हुगा है मेर्स आपकर कहना में आपके तरी बिदी जन पंजालों से अनूच पाटकार की रिपोट